एक्टARS यह लेक्ट्ट लेकश करेंगे और वह हो मैं spltt भॉर categ उपिक्टल से लेटेज बहुत सारी क्वेसिन्स पैसिलिए कॉंपेटेश जांके अंदर कॉंपेटेट रिफň लेफल और फिर defines Central Level का हो, या J-Mens हो, NEET हो, किसी भी competitive exam की अगर हम बात करें, CUT हो, हर एक जगे questions पूछे जाएंगे यहां से, और मिलते भी अगर आप previous year question पेपर उठा के देखोगे, तो आपको समझ में भी आएगा, और इस lecture में हम कुछ previous year questions discuss भी करेंगे, तो चले ज़रे start करते हैं, homogeneity principle हमारा यह application पर बेज़ पूरा का पूरा lecture रहेगा, कुछ questions मैं बहुत अच्छे अच्छे आपके लिए लेकर आया हूँ, उनको हमें आपर discuss करेंगे, और अगर यह question आप करते हो, तो बाकी के, मुझे नहीं लगता कि कोई भी question इस topic से ऐसा होगा, जो आपसे नहीं होगा, सारे questions आप बहुत easily कर पाओगे, ठीक है ना, इस lecture को देखने के बाद, चलिए दर आते हैं, तो first question हमारा यहाँ पर आप देख पारे हो, यह क्या है, इफ P, Q, R, are physical quantities having different dimensions, which of the following combination can never be meaningful quantity, पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि homogeneity principle है क्या, तो homogeneity principle का meaning आप सभी को पता है, अगर आपने नहीं देखा है, तो आप lecture number one और lecture number two देख सकते हैं, जिसमें मैंने homogeneity principle को बहुत अच्छी तरीके से explain किया हुआ है, वहाँ पर कुछ questions भी हमने discuss किये थे, एक बार मैं दुबारा से आपको पता देता हूँ, homogeneity principle का basic क्या है, तो इसमें यह बोला जाता है कि अगर दो या दो से ज़्यादा dimensions है मारे पास, दो या दो से अधिक number of quantities हैं, then we can add और subtract these quantities only if they are having same dimensions, मतलब क्या है इसका, कि अगर आपके पास x plus y किया हुआ है, इसका यह मतलब है कि x की dimension और y की dimension equal होनी चाहिए, is it clear or not, अगर x minus y कहीं किया हुआ है, it means x और y की dimension क्या होनी चाहिए, equal होनी चाहिए, right, this is the basic of the principle, homogeneity principle, तो इसी की basis पर एक question यहां दिया हुआ है, screen पर आप देख रहे हो, question क्या है मारा, कि P, Q, R, तीन different dimensions वाली quantity है, right, different dimensions वाली quantity है, which of the following combination can never be meaningful quantity, कौन सा combination meaningful हो ही नहीं सकता, यह आपको बताना है आपर, right, तो सबसे पहला combination आप देख रहे हो, P minus Q upon R है, P minus Q upon R है, इसका मतलब यहां आप क्या देख रहे हो, P और Q के बीच में minus sign लग गया, और अगर minus sign लग गया तो मैंने क्या बता है, homogeneity principle के according, वो quantities similar dimensions वाली होंगी, right, वो quantities कैसी होंगी, similar dimensions वाली होंगी, और similar dimensions वाली होंगी, जिसका मतलब बढ़ा clear हो गया, कि P और Q की dimension क्या होनी चाहिए, same होनी चाहिए, अब यह same नहीं है, right, इट मींस, उसने साब साब बोला है कि P, Q are having different dimensions, इट मींस पहला option correct है, यह कभी meaningful हो ही नहीं सकता, बाकी हो सकते हैं, P, Q हो सकता है, R के equal हो जाए क्योंकि P और Q का product है, तो हो सकता है, product हमारा तीसरी quantity R के equal आ जाए, P, Q upon R भी हो सकता है, P, Q minus, P, R minus Q square, यह भी possible है, लेकिन यह कभी meaningful नहीं हो सकता है, option A इसका correct, right, आए ज़रा next question के तरफ move करते हैं, next question हमारा और भी ज़्यादा interesting है, देखो ज़रा ध्यान से, क्या है इसमें, force F is given in terms of time T, displacement X by the equation this, यह equation आपको दे रखिया है यहाँ पर, the dimensional formula of D upon B बताना है, तो इसका solution कैसे करेंगे, हम देखो ज़रा ध्यान से, F दिया हुआ है हमें कितना, A cos Bx plus C sin dt, ध्यान से समझना, भूत interesting question है, ऐसे question एकजाम में आते हैं, ऐसे question J वेगारा और B compute एकजाम के अंदर पूछे जाते हैं, तो Bx plus C sin dt, अगर मेरे पास यह जो equation लिखे हुई है, तो हमें पता है भई, जो angle होता है, वो dimension less quantity है, यह हमने discuss किया था, first lecture में, यह angle हमारी कैसी quantity होती है, angle हमारी dimension less quantity होती है, इसका मतलब यह होगा है, यह sin का जो, और cos का जो यह Bx, और dt आप देख रहे हो न, यह क्या है, angle ही तो है, और अगर यह angle है, it means, यह dimension less होना चाहिए, और dimension less होने का क्या मतलब है, dimension less होने का मतलब है, कि यह, M power 0, L power 0, T power 0, और भी कोई fundamental quantity, तो सबकी power 0 होगी, और अगर सबकी power 0 होगी, इसका बड़ा clear meaning हो गया, कि it must be equals to 1, is it clear or not, similarly dt भी क्या होना चाहिए, dt भी हमारा 1 की equal होना चाहिए, ठीक है न, तो यह equation हमारी 1 हो गई, यह equation हमारी second हो गई, क्या करेंगे हम, यहाँ पर हम equation second को, first से divide कर देंगे, कर दो divide यहाँ, तो क्या मिलेगा, dt upon bx, is equals to, इधर तो भा नहीं मिलना है, तो t upon x, यह x उदर चला जाएगा, तो d upon b, की value क्या हैगे, x upon t, तो यहाँ से आप देख पारे हो, d upon b की dimension आ जाएगा, x हमारे length है, t हमारा time है, t minus 1, m यहाँ है नहीं, तो m0 हो जाएगा, l1 हो जाएगा, यही मेरा dimension है, किसका d upon b का, तो option कौन से सही होगा, m0, l1, t minus 1, m0, l1, t minus 1, d option 100% correct, तो यह इस तरह का question exam में पूछा जाएगा, very very interesting question, चालो, next question पर move करें, तो अगला question हमारा क्या है, देखो, next question भी हमारा homogeneity principle लूपर बेज़ है, इस question में आपको क्या दिया हो, the number of particles crossing a unit area perpendicular to x-axis in unit time, is given by n is equals to this, where n1 and 2 are the number of particles per unit volume, and x is equals to x1, x is equals to x2 respectively, d is the diffusion constant, then dimension of d find out कराना, देखो, बहुत simple question है, तो पहले तो आप यह समझो, कि n1 and 2 के बीच में minus sign लगा, इसका मतलब n1 and 2 के dimension equal है, x1 and x2 के बीच में minus sign लगा, it means homogeneity principle के according, x1 and x2 के dimensions क्या है, equal है, ठीक, दो चीजें clear होगी, अब आप x1 and x2 के dimension लिख लो, x1 is equals to x2, is equals to, क्या है, x1 is equals to x2, और यह x के equal है, x क्या है, x axis है, यह distance को represent कर रहा होगा, ठीक है ना, distance को represent कर रहा है, यह सीधा सीधा हमने कहा कि, यह dimension क्या है, l है, ठीक है, अब बात आती है, कि n1 and 2 क्या है, n1 and 2 के बीच में minus लगा, इसका मतलब इनकी dimension equal है, अब n1 and 2 हैं, क्या हिए, n1 and 2 हैं, हमारे basically, where n1 and 2 are the number of particles per unit volume, तो number of particles, number of particles upon volume, per unit volume है, तो number of particles का तो कोई dimension नहीं है, volume का dimension हो गया, l3 उपर जाएगा, तो l-3 हो जाएगा, सीधा सीधा, यह n1 and 2 का dimension हो गया, अब बात आती है, कि n क्या है, n इसने कहा कि, number of particles crossing unit area, and in unit time, it means, number of particles हो गया, upon area हो गया, और unit time हो गया, तो इसका dimension क्या हो जाएगा, number of particles का तो कोई dimension नहीं है, area का dimension l-2 उपर जाएगा, और time t-1, यह हमने dimension इसकी सब की निकाल ली, अब यह सारी dimensions यहाँ पूट करवा, आंसर आ जाएगा, दोकर n की जग़े क्या रखना है, l-2, t-1, यह n की जग़े आगा, d, ऐसी रहेगा, minus sign ignore कर देंगे, उपर हमारा क्या है, n1, n1 हमारा क्या है, l-3, नीचे x1 तो यह l, तो इनको अगर आप multiply करोगे, तो finally आपको क्या मिलेगा, इसको इदर ले जाओ, तो यह l-1 बचेगा, t-1 बचेगा, और यह d, l-3 बचाओ, अब इसको solve कर लो, तो यह कट जाएगा, नीचे एक आएगा, तो l-2 हो जाएगा, और t-1 हो जाएगा, यह हमारी dimension है, किसकी d की, इसको हम लिख सकते हैं, m0, l2, t-2, यह हमारी किसकी dimension होगी, तो यह देखो, d option इसका correct है, ठीक है न, तो यह बहुत अच्छा question है, important question है, इस तरह की questions, exam में आते हैं, यहाँ ध्यान रखना है, यह unit time, unit area, unit volume, इसमें बच्चे जो है, confused हो जाते हैं, और वहाँ पर, वो ध्यान नहीं देते हैं, तो question गलत कर देते हैं, ठीक है न, यह आपको question गलत, इस तरह से नहीं करना है, ध्यान थोड़ा सा रखना है, now, अगला question लेते हैं, अगले question में क्या है, potential energy, जो है distance के साथ vary कर रही है, वो इस तरह के question यहाँ दिया हुआ है, आपको A और B, A into B का dimension बताना है, तो simple है, X square प्लस B के बीच, देखो X square और B के बीच में plus sign लग गया है, इसका मतलब दोनों के dimension equal है, तो B का जो dimension है, वो X square के बरावर है, और X square हमारी distance है, तो B का dimension सीधा सीधा हो गया, L2, अब अगर यह L2 हो गया, तो यह पूरा term एक equal हो जाएगे, ML2, T minus 2 is equal to A, X का power हमारा 1 हो गया, तो इसको हम क्या लग सकते हैं, L का half, L की power half, upon L2, ऊपर जाएगा, या इसको cross multiply कर दो, तो A की value यहां से क्या आ जाएगी, A की value आ जाएगी, M, L4, T minus 2, upon L half, ऊपर से minus करेंगे, तो यह हमें क्या मिलेगा, M, L3 by 2, T, L का power this, 4 minus half बना बढ़ेगा, 4 minus half बना 7 by 2 हो जाएगा, हमारा basically, क्योंकि 4 तो जाएट, यह L half है, देखो ज़रा ध्यान से, यह हमारा L half है, और यह L square है, तो यह इदर cross multiply मेंगा है, potential energy का ML2, L4 हो गया, T minus 2 हो गया, L उपर जाएगा, तो 4 minus 1 by 2, इसको हम solve करेंगा, तो 8 minus 7, यह 7 by 2 आएगा, not 3 by 2, it is what, 7 by 2, यह आगा, और T का power कितना है, minus 2, यह किसकी value आगी, A की, हमें पूछा है, उसने A into B, तो A कितना है, ML7 by 2, T minus 2, और B कितना है, L2, तो यह कितना हो जाएगा, power add हो जाएगी, 2 to the 4, 9 by 2 हो जाएगा, तो यह आजाएगा, मेरा answer M1, L9 by 2, T minus 2, तो option हमारा, D एकदम correct हो जाएगा, इसका, आप ध्यान से देखो, ठीक है न, क्या हो गया, option number, D correct है, ठीक, तो यह हमारा आगया, अब हम बात करेंगे, next question की, next question हमारा, काफी interesting question है, यहाँ पर देखो, इसने कहा की, X की value, find out करो, यह equation दे रखी है, हमारी, integration equation, DT यहाँ पर हमें पता नहीं, यह time ही है, वैसे तो T time है, A नहीं पता, A क्या है, तो इसका dimension हम फाइंड आट कर लेंगे, because, यहाँ minus sign लगा, इसका मतलब T upon A, हमारा 1 के equal है, तो यहाँ से A का dimension क्या आजाएगा, T के equal आगया, ठीक, और वैसे भी यह पूरा term हमारा dimension less है, और अगर यह पूरा term dimension less है, तो यह A की power X, इस right hand, left hand के बराबर हो जाएगी, नीचे आप देखो, 280 minus T square, तो T square ले सकते हैं, क्योंकि dimensions equal होंगी, और T square root के अंदर है, तो बचेगा T, और उपर एक T already है, तो आप इसको देखो, integration करतों कोई concept ही नहीं है, बड़ आप देखोंगी नीचे T square आएगा, रूट के अंदर, और इदर बचेगा A का power X, क्योंकि sin हमारा dimension, sin cost 10, यह dimension less होते हैं expression, तो यह हमारा T upon T बचेगा, 1 is equals to A का power X, तो इसको हम ले सकते हैं, 1 को क्या ले सकते हैं, T का power 0, और इदर ले सकते हैं, T का power X, क्योंकि A का dimension T है, तो X की value सीधी-शीधी आगी है, हमारी क्या, 0, X की value क्या आगी, 0 आगी, clear, तो यह हमारा question हो गया, अच्छा, इसके बाद, next और question है, हमारे पास ही, what are the dimensions of A upon B, in the relation this, यह AMU engineering का question है, previous year में आयोगा question है, तो कितना easy question है, force को यहां relate कर रखा है, तो हमने क्या करना है, भई हमें पता है, plus sign लगा हुगा है, homogeneity principle क्या करता है, कि plus sign जब लगेगा, तो dimensions equal होंगा, it means, A root X is equals to B T square, तो यहां से A upon B, सीधा सीधा आपको देख रहा है, T square upon root X हो गया, और यह T square upon root X का मतलब क्या हो गया, L half minus का, और T2, L half T2, कौन सा option होगा, L half T2 का है, यह है, B option, B option करेक्ट होगा, L minus half T2, next देखो, next यह equation दे रखी, आपको एक equation of the state of a guess, यह best Bengal J का question है, अच्छा question है यह भी, तो B और C का, A और B का dimension बताना है, तो देखो, यहां यह आपको minus sign लग रहा है, इस expression में, it means B is equals to, क्या हो जाना चाहिए, तो B हमारा volume है, तो यह L 3 हो गया, और B square, तो यहां से B की value क्या आएगी, B की value आएगी, L का power 3 by 2, यह B का dimension आगे हो, A का dimension कैसे निकलेगा, अब इसको इकल कर दो, P is goes to A upon BQ, क्योंकि, क्या लगा हुआ है, plus sign लगा है, तो यहां से आगे है, T minus 2, volume का cube है, volume का cube तो मतलब, L के power 9 हो जाएगी, क्योंकि 3, L 3 होता है, और इसका भी cube है, तो क्या आगे है, pressure का dimension क्या आगे है, pressure का dimension आगे है, M, pressure नहीं, A का dimension, A का dimension क्या आगे है, M, L 8, और T minus 2, A यह आगे है, B यह हो गया, तो option काउन सा सही है, A option सही होगा, ठीक है न, तो यह हमारा, अगला question देखते हैं जरा, अब देखो, अगला question बहुत ही important है, और यह exactly, वैसा ही question है, जैसा हमने, first question किया था, इस lecture का, और यह J.E.M.N. का question है, last year, J.E.M.N. में आया हुगा question है, online exam में, तो क्या है, A, B, C, D, आर four different physical quantities, having different dimensions, none of them are dimensionless, but we know that the equation this, hold true, then which of the following combination, is not meaningful, तो इन चारों में से आपको बताना, कौन सा meaningful नहीं है, यह question आपका, home task है, इसको आपको क्या करना है, solve करना है, और comment box में इसका answer, बताना है कि कौन सा option हमारा correct option है, इसमें भी homogeneity principle लग रहा है, और इसके जैसा question हमने first question कराया है, इसी lecture का, उसको आप समझो, और इस question को आप solve करके, comment में बताऊगे कि what is the answer of this question, राइट, यह हमने homogeneity principle से related questions किये हैं, अगले lecture में हम एक और application based questions लेकर आएंगे, और जो है तब हम next जो dimensions का application उसको discuss करेंगे, ठीक है, अगले करेंगे करेंगे,